तो स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से बिहार समाचार में आज की इस वीडियो में हम आपको छोटी बड़ी सभी महतपून खबरों को बताएंगे तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध कि आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे साथ या आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर पूछे इसके अलावा वीडियो के लाश्ट में एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आप सभी को देना है जी हाँ बीना बिमा कराए गाड़ी चलाने वाले वाहन मालिक अब सावधान हो जाए बीना बिमा वाले गाड़ीों से अगर सड़क दुरगटना हो जाए और इसमें किसी की मौत या कोई गमी रूप से घायल हो जाए तो ऐसी गाड़ीों को सरकार निलाम कर देगी खास कर उस इस्तिती में जब वाहन मालिक मिर्तक के परिजनों को दी जाने वाले मुआपजी की रासी पांच लाक रुपे वा गायल के परिजनों को पचास ज़ा रुपे देने से आना कानी करेंगे परिवान विभाग ने इस वावत आदिस जारी कर दिया है और यहां निया मराज में तदकाल परभाव से लागू है बाड़ी कबर बिहार उपचुनाव को लेकर जड़ों ने जारी कि आइस्टार प्रचारों को की लिष्ट स्यम नितिस समीत बिस निता सामिल जिहां बिहार में विधानसवा की दो सीटों पर हो रहे उपचुनाव की मद्दे निजर जड़ों ने बेस इस्टार प्रचारों की सुची जारी कर दी है इसमें पहला नाम मुख मंतरी नितिस कुमार का है अनिश्टार प्रचारकों में जदोई के राष्टी अदक्ष राजी रंजन सिंग और बललन सिंग केंदरे मंतरी आर सिपी सिंग जदोई संसद्य बोर्ड के राष्टी अदक्ष उपेंदर खुसवाह जदोई के प्रदेश अदक्ष उमेश सिंग खुसवाह सामिल है इसके साथ मंत्री विजय कुमार चोदरी, सांसत रामनाथ ठाकूर, मंत्री असुक कुमार चोदरी, मंत्री संजी कुमार जा, सांसत मुहम्मद अलिय असरब भातमी, मंत्री लेसी सिंग, पुरो मंत्री महसर हजारी, मंत्री मदन सहनी, मंत्री सुनिल कुमार, मंत्री जैनत रा कूर विधान पारसद रतने सदा को भी इस्टार प्रचारकों की सुची में सामिल किया गिया है बाड़ी कबर नितीज सरकार का एक और बड़ा फैसला अब सबी जिलों में खुलेगा पिछड़ा वर्ग कन्या आवासी स्कूल महिला सस्थिकरन के लिए पाले से प्रतिबाद नितीज सरकार ने बालिकाओं के लिए एक और बड़ा कदम उठाया है स्कूली चात्राओं के लिए बड़ा फैसला करते विए मुख्यमंतरी नितीज कुमार ने अब राज के सबी जिलों में पिछड़ा वर्ग कन्या आवासी स्कूल खोलने का फैसला किया है साथ मुखिमंत्री ने जननायक करपूरी ठाकुर कल्यान आवासी की निर्मान कारी में तेजी लाने का भी निर्दिस दिया है मुक्यमंतरी नितिस कुमार ने सनिवार को पिछड़ा आती पिछड़ा वर्ग कैलान विवाग की समिक्चा बेटक के दोरान अधिकारियों को कई निर्दिस दिये है बाड़ी कबर धोनी की हैटिक चोको ने सीएसके को नौवी बार फाइनल में पहुचाया हार कर भी दिल्ली के पास फाइनल में जगा बनाने का मौका जिहाँ चन्ने सिपर किंग्स ने पहले क्वालिफायर में दिल्ली कैपिटेल्स को चार विकेट से हरा दिया अंतिम ओवर में सीएसके को तिरे रोनों की जरुरत थी और गेंद टॉम करन के हातों में थी चन्ने के कप्तान MS धोने ने लगाता रतिंग चोके लगाते वे टेम को फाइनल में पहुचाने का काम किया चन्ने नवे बार IPL फाइनल में पहुची है बड़े कबर अक्टूबर के चौते सब्ता से आएगी गुलाबी ठंड गया और मौतिहारे से हो रही है मानसुन की वापसी पश्ची में हवाव से बदलेगा मौसम जी हाँ अक्टूबर मा के चौते सब्ता से गुलाबी ठंड का एहसास होने लगेगा गया और मौतिहारे से मानसुन की वापसी होने से अब ठंड को लेकर संभावना बनने लगी है मानसुन के वापसी होते हैं पश्ची में हवाई चलनी सुरू होगी जिससे सुबर साम की ठंड सुरू हो जाएगी मौसम विबा के मताबिक मानसुन रेखा गया मोतिहारी अभिकापूर इंदोर गानी नगर होते विए पूरबंदर के तरफ जा रहा है इससे बिहार के दिकान में 6 करोड डोज टिका करन वाला राज बन गया राश्टिय इस्तर पर बिहार 6 और राज्यों में सामिल हो गया जहां पर 6 करोड से अधिक डोज दिया गया है आपके जानकारे के लिए बता दे कि उत्तर परदेश में 11.49 करोड महाराष्ट में 8.71 करोड मैद परदेश में 6 दसमलव 51 करोड रात में 6.41 करोड पश्चिम बंगाल में 6.37 करोड और बिहार में 6.02 करोड टिका देने वाला राज भी बन गया है राज में 16 जनवारे से टिका करन अभियान आरम किया गया था राज में करीब 9 महिने में 6 करोड डोज वेक्सिन देने का लक्ष पुरा कर ल किया है दूसरे ओर देश ने 95 करोड ठीका करन के लच को किया हासिल जल्द पूरा करेंगे 100 करोड का लच्च जिहां भारत ने 95 करोड कोवीड वेक्सिन के खुराक के लच्च को पुरा किया है किंद्र स्वास्त मंत्री मंसुग मानवा ने कहा कि आने ओले दिनों में देश 100 करोड डोज लगा कर एक नया इतिहास बनाएगा साथ उन्होंने कहा कि देश में वेक्सिन के जरोत पुरी हो जाने के बाद हम वेक्सिन को एक्सपोर्ट करेंगे एक दिन में करीब एक करोड वेक्सिन लगाई जा रही है देश में कोरोना टिका करन अभ्यान ने आधी दोर तै कर ली है 31 दिसम्बर तक सभी वयस्कों के टिका करन के लख्च के हिसाब से देखे तो अगले लगबग पौने तीन महिने में बाकी की आदि दोरी तै करनी है 22 अक्टवर को पठना आएंगे कनहिया कॉंग्रेस ने कहा उप्चुना में दोनों सिटेंब पर पारटे ने युवा उमिद्वार दिये हैं कॉंग्रेस के प्रदेश प्रबारे भक्त चरंदास ने राजट को कुसिसर इस्तान से उमिद्वार वापसिक की चेटावनी दिल ल कुसिसरिस्तान में मुसहर जाते की लोगों की सिंख्या जदा है इसलिए राजत ने वहाँ से गनेस भारती को मिदवार बना दिया है। मुलकाद जिहां घर से लेकर पार्टी में लग गई आग को बुझाने कल रावड़ी देवी पटना पहुच गई पटना एरपोर्ट पर उतरती ही वे सिधे अपने बड़े बेटे तेज परताब यादव के घर पहुच गई तेज परताब को मा के पहुचने के जानकारे थे लेकिन वे घर से गायब दे रावड़ी देवी से मीडिया ने पूचा कि क्या विवाद सलच जाएगा रावड़ी देवी बिना कोई साब जवाब दिये निकल गई रावड़ी देवी परिवार में लगे आग को बुझाने पहुची है लेकिन इसका कोई असर दिख नहीं रहा है तेज परताब के घर जाने से पहले पटना एरपोर्ट पर रावड़ी देवी को मीडिया कर्मियों ने रोका उनसे पूचा कि क्या उनके घर में जो लड़ाई है वो सांथ हो जाएगी रावड़ी देवी ने कहा कि लड़ाई तो बिजेपी और जड़ूई में है उ इस में कोईले की कमे नहीं पावर प्लांट्स के पास 24 दिन का कॉल स्टोक मौजूद राष्ट्य राजधाने दिल्ली समयत 6 राज्यों में बिजली संकट के आहाट सुरू हो गई है राज्यों ने केंद्र सरकार से बिजली संकट से निवटने के लिए कोटा के हिसाब से र पुर्जा मंत्री ने भरोसा दिलाया है कि दिल्ली को आवैसिक बिजली सप्लाई हो रही है और वो आगे भी जारी रहेगी केंद्रे कोईला और खान मंत्री जोसी ने कहा कि मोदी सिरकार सभी को आस्वस कर रही है कि बिजली आपूर्ती बादित होने का कोई खत्रा नहीं ह कोल इंडिया लिमिटेट के पास 24 दिन की कोईले की मांग के बराबर 43 मिलियन टन कोईले का परियाब्द स्टोक है थर्मल पावल प्लांट में रोलिंग स्टोक देनी का अपूरती के साथ भरा जा रहा है उन्होंने कहा कि मानसुन के वापसी के साथ आने वाले दिनों में कोई आने से कोईले का इस्टोक बढ़ जाएगा कोईले का प्रयाब्द भंडार है डरने की कोई जरूरत नहीं है वर दसहरा दिवाली और छट पूजा पर बिहार आने वालों को रेलवे ने दिया तौफा इस्पेसल ट्रेन चलेगी देखे लिस्ट जीहां पूजा के दौरान यात्रियों की भीड भार के मद्दे ने जर्रेलवे दौरा नई दिल्ली आनंद बिहार टर्मिनल से बिहार के लिए पर भी स्पेसल ट्रेन चलाए जाएगी मुझापरपूर दर्बंगा बरोनी सहरसा एवम जैनेगर इस्टिसनों के लिए ट्रेनों का परिचालन किया उसमें आनंद बिहार मुझापर पूर आनंद बिहार टर्मिनल फेस्टिबाल से बिस्पेसल टेन सब्ता में दो दिन चलेगी नई दिल्ली दर्बंगा नई दिल्ली फेस्टिबाल से बिस्पेसल टेन सब्ता में दो दिन चलेगी और आनंद बिहार जैनेगर आनंद बिहार फेस्टिवाल स्पेसल टेन सब्ता में दो दिन चलेगी बिहार में दुरगा पुजा के लिए नियम तै 20 फीट से ज़्यादा उची नहीं होगी प्रतिमा विसरजन के लिए बनी खास विबस्ता त्योहारों के दोरान बनाए जाने वाले मुर्तियों के विसरजन के लिए बिहार सरकार ने नियम वले तैयार की है या 4 अक्टुबर से ही प्रभावी हो गई है आम मुर्तियों के विसरजन इसके नियम के अनुसारी होगा इसके लिए राश्ट्य हरीद अधिकरन ने पिछले वर्स ही निर्दिस दिया था दूसरे तरब बिहार राज परदोसर नियंतरन परसद ने पूजा पंडालों में देवी दुर्गा की प्रतिमा की अधिक्ता मुचाई की सीमा निधारित कर दी है परसद की निर्दिस अनुसार प्रदेश में दुर्गा माता की कोई भी प्रतिमा 20 फिर से उची नहीं होगी वहीं पंडाल के लिए अधिक्ता मुचाई 40 फिर ताई की गई है उससे ज़्यादा उचा पंडाल बनाने पर जिला प्रसद सर रोक लगा सकता है साती मूर्तियों के विसरजन के लिए राज में आइस्ताई तलाब बनाए जाएंगे बिहार राज प्रदोसर नियंतरन परसद ने इस सम्बन में सभी जिलादी कारियों को निर्दिस जरी किये हैं किसी भी नदी में दुरगा प्रतिमाओं का विसरजन नहीं किया जाएगा निर्दिस में गंगा गंडग मांगमती सोन पूनपून एवं कोसी का खास्तोर पर जिक्र है बिहार में नौरात्र के मौके पर चलेगा टिका करन का विसे सभ्यान 9 और 11 को सभी जिलों में मिलेगा वैक्सिन जिहां बिहार में नौरात्र के मौके पर टिका करन का विसे सभ्यान चलाया जाएगा 9 और 11 अक्टूबर को टिका करन केंद्रों के अलावा सहर के कुछ विसे स्भुजा पंडालों में भी टिका लगाया जाएगा स्वास्त विभाग ने 38 जिलों को इस संदर में टिका कर अवंटन कर दिया है स्वास्त विभाग ने सभी 38 जिलों को 9 तथा 11 अक्टूबर को जिस टिका करन अभियान चलाने का निर्दिस दिया गिया है पास और विवाइत लड़कियों के लिए खुशकबरी खाते में जल्द इतने रुप्य भेजेगे बिःहार सरकार जिहां राज में इंटर्मिडेट पास आविवायत लड़कियों के लिए अच्छी कबर है सरकार मुख्यमंत्री कन्या उतान योजना के तहट 4,12,490 इंटर उत्रीन आविवायत लड़कियों को बाड़ी हुई प्रोचान रासी 25-50,000 रुपय का भुगतान अगले सब्ता तक सुनिश्चित करने जा रही है यहां रासी डिविटे के मादम से उपलब्द होगी इसके लिए सिक्छा विवाग ने 400 करो सभी जिलों को जारी किया है इसी तरह सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या उत्तान योजना की तहद 1,24,000 इसना तक पास लड़कियों को प्रोचान रासी 50-50,000 रुपय का भुगतान की करवाई की जा रही है इसली बड़ी कबर महापारव चड़ तक बिहार के ग्रामिन इलाकों में 500 नई एम्बुलेंस की सुविदा परिवहन मंत्री ने की घोसना तो इस दिसा में काम तेज़ करने का निर्देश दिया है फिलाल पहले चरण में योजना के तहद 500 लाबुकों को एम्बूलेंस करेद के लिए अनुदान दिया जाएगा इसमें एक तो ग्रामी निवावो को रोजगार मिलेगा वहीं दूसरी और समय पर बिमार को अस्बताल ले जाया जा सकेगा आज के लिए आपका सवाल बताई कि आज के होने वाले IPL मेच में कौन से टीम जितेगी इसका जवाब आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं